मोस्ट बैचलर आईएएस, अब तो आप समझ गए होंगे कि किसकी बात हो रही है। जी हाँ, रवि सिहाग की। इस वीडियो में हम रवि सिहाग की सक्सेस स्टोरी और love story के बारे में बात करने वाले हैं। जब भी UPSC की तैयारी की बात होती है, सबसे पहला प्रश्न यही उठता है कि पढ़ाई किस medium से करना ज़रूरी है, ट्यूशन कहाँ से लें, तैयारी कैसे करें। आज इन्हीं सवालों के जवाब हम इस वीडियो में लेकर आए हैं। और आज की सक्सेस स्टोरी में हम बात करेंगे आईएएस ऑफिसर रवि कुमार सिहाग की। रवि कुमार सिहाग की बात इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इन्होंने हिंदी medium से पढ़ाई किया है और हिंदी medium से पढ़ाई करने के बावजूद देश के सबसे कठिन माने जाने वाले UPSC सीएससी परीक्षा को एक नहीं, दो नहीं बल्कि तीन बार क्रैक किया है। रवि आईएएस बनना चाहते थे पर दो रैंक अच्छा नहीं हो पाने के कारण उनका आईएएस बनने का सपना अधूरा रह गया। फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी और तीसरे प्रयास में अट्ठारहवीं रैंक हासिल कर अपना आईएएस बनने का सपना पूरा किया। हर कोई रवि सिहाग की शादी को लेकर सवाल करता है, उनकी लव स्टोरी के बारे में जानना चाहता है, वो हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे। सबसे पहले बताते हैं कि IAS Ravi Kumar Sihag ने हिंदी medium से टॉप किया है, जो कि बहुत बड़ी एक मिसाल पेश की है, क्योंकि आमतौर पर बहुत सारे स्टूडेंट्स का मानना है कि हिंदी medium से अच्छा रिजल्ट UPSC में नहीं आते हैं और बच्चे ज़्यादातर फेल हो जाते हैं। लेकिन IAS Ravi Kumar Sihag ने हिंदी medium से ही टॉप किया और आईएएस बने। IAS Ravi Kumar Sihag राजस्थान के श्री गंगानगर ज़िले के रहने वाले हैं। रवि के पिता एक साधारण किसान हैं और इनका पूरा परिवार खेती और किसानी से जुड़ा हुआ है। यानी कि आप समझ सकते हैं कि एक किसान का बेटा आईएएस बना है। रवि जब ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर रहे थे तब वो खेती करने में अपने पिता का भरपूर सहयोग किया करते थे। UPSC 2021 के सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में रवि कुमार सिहाग ने अठारहवीं रैंक हासिल की। हिंदी medium में अब तक का सबसे बेहतर रैंक है। रवि ने अपनी भाषा को कभी भी तैयारी के बीच नहीं आने दिया और ना ही किसी प्रकार की बाधा उत्पन्न करने दिया। रवि का कहना है कि अगर सही दिशा और दशा में रहकर परिश्रम किया जाए तो इस परीक्षा को किसी भी भाषा में क्रैक किया जा सकता है। भाषा कभी भी बाधा नहीं बन सकती। उनके अनुसार हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी भाषा को भी पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि कामकाज और कई जगहों पर अंग्रेजी के उपयोग को कम नहीं आंका जा सकता है। इस वजह से आप हिंदी में तैयारी अगर कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ हिंदी पर बेस्ड हो जाएं और इंग्लिश को बिल्कुल ही नकार दें, क्योंकि इंग्लिश भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इंग्लिश नहीं पढ़ेंगे तो बहुत सारी चीज़ें समझ नहीं पाएंगे और काम कैसे करेंगे। तो इसलिए रवि कुमार सिहाग का कहना है कि इंग्लिश को भी थोड़ा ध्यान में रखें। अब बात करती है रवि पैच अब बात करती है रवि कुमार सिहाग के रिलेशन स्टेटस पे। रिलेशन स्टेटस इसलिए क्योंकि लव और शादी को लेकर तमाम इनके दावे किए जाते हैं। हर कोई इनके लव और शादी के बारे में जानना चाहता है क्योंकि मोस्ट बैचलर आईएएस हैं। यूट्यूब पर रवि की तमाम आपको वीडियोस मिल जाएंगे। इनका नाम कभी श्रुति शर्मा के साथ जुड़ता है तो कभी किसी और के साथ जुड़ता है। वैसे अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है कि आखिर रवि सिहाग किसके साथ लव रिलेशनशिप में हैं या फिर नहीं हैं और शादी किससे करेंगे। वहीं कुछ यूट्यूबर्स दावा भी करते हैं तमाम तरीके की। वहीं कुछ यूज़र्स कहते हैं कि ये बिश्नोई में ही शादी करेंगे। हालांकि रवि की तरफ से इसको लेकर कोई भी खबर सामने नहीं आई है। आप लोगों को क्या लगता है कमेंट में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करिएगा।